हेलो, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि HTML में बॉडी टैग के अंदर background attribute को कैसे यूज़ किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम background attribute, तो इसकी डेफिनेशन है। इस ट्यूटोरियल में हम HTML background image tag के बारे में सीखेंगे। पेज के बैकग्राउंड में इमेज को लगाने के लिए बॉडी टैग के साथ background image को डिफाइन करना पड़ता है। बॉडी वेब पेज का वो पार्ट होता है जो पेज पर दिखाई देता है। कंप्लीट पेज के बैकग्राउंड में इमेज लगाने के लिए बॉडी टैग के साथ बैकग्राउंड को डिफाइन करना पड़ता है। background image वेब पेज को डिजाइन करने के लिए लगाई जाती है, जिससे वेब पेज और अच्छे से दिखाई देता है। background image के द्वारा वेब पेज को रिप्रेजेंट किया जा सकता है। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर यहाँ पे बॉडी लिखा हुआ है और यहाँ पे लगाया हुआ है बैकग्राउंड, इसके बाद इक्वल टू, और यहाँ पे डबल क्वोटेशन में हम लिखेंगे फाइल नेम, इसके बाद डॉट, इसके बाद यहाँ पे फाइल फॉर्मेट ये लिखेंगे हम कि किस फाइल फॉर्मेट में ये फाइल है, GIF में है, JPG में है या PNG में है। तो जो पे फाइल फॉर्मेट होगा वही हम यहाँ पे फाइल फॉर्मेट लिखेंगे। तो इसको समझने के लिए हम नोटपैड को ओपन करेंगे। ये हमने नोटपैड को ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे HTML प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है HTML, इसके बाद हेड, इसके बाद टाइटल। टाइटल में हमने दिया है background image, इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है। इसके बाद ये हेड ऊपर ओपन था, हेड को नीचे बंद करेंगे। इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग ये यूज़ करेंगे। तो ये देखो बॉडी, बॉडी के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे बैकग्राउंड, बैकग्राउंड के बाद इज इक्वल टू यहाँ पे डबल क्वोटेशन में हम यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे। तो क्या फाइल नेम है वो यहाँ पे हम लिखेंगे। तो यहाँ पे ये पैटर्न नाम की फाइल है, यहाँ पे हम इसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा पैटर्न, ये पैटर्न लिखा। पैटर्न लिखने के बाद डॉट जेपीजी, तो ये किस फाइल फॉर्मेट में है ये देखो, यहाँ पे हम इसके ऊपर पैटर्न के ऊपर राइट क्लिक करेंगे। ये राइट क्लिक किया, इसके बाद इसकी प्रॉपर्टी देखेंगे। ये प्रॉपर्टी पे क्लिक किया, प्रॉपर्टी पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो है जेपीजी फाइल फॉर्मेट में है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे डॉट जेपीजी। इसको यहाँ पे बंद करेंगे। इसके बाद यहाँ पे बॉडी टैग को बंद किया हुआ है, इसके बाद HTML को बंद किया हुआ है। ये प्रोग्राम लिखने के बाद हम क्या करेंगे, फाइल टैब पे जाएंगे और यहाँ पे सेव एज पे जाएंगे। अब इस फाइल को सेव करेंगे, तो इस फाइल को सेव करेंगे हम बैकग्राउंड, ये बैकग्राउंड लिखा, फाइल नेम लिखा। इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे extension dot S T M L, ये एक्सटेंशन लगाई। लगाने के बाद इसको कहाँ पे सेव करना है, हम इसको डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। इसके बाद हम यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये फाइल आ गई है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे तो ये देखो यहाँ पे पैटर्न नाम की फाइल थी, तो ये यहाँ पे पैटर्न नाम की फाइल यहाँ पे बैकग्राउंड में आ गई है। इसके बाद ये देखो यहाँ पे ये पैटर्न नाम की फाइल थी, ये किस फॉर्मेट में थी, जेपीजी। अगर हम यहाँ पे फाइल फॉर्मेट चेंज करते हैं तो ये देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। यहाँ पे इसको चेंज करते हैं, यहाँ पे ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे फाइल फॉर्मेट यूज़ करेंगे हम जीआईएफ। ये जीआईएफ फाइल फॉर्मेट हमने चेंज किया। चेंज करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया। इसके बाद जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। ये देखो रिफ़्रेश किया तो यहाँ पे हमें कुछ भी बैकग्राउंड में दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि ये जो पैटर्न नाम की फाइल थी ये जेपीजी फॉर्मेट में थी, तो हमने यहाँ पे फाइल फॉर्मेट चेंज कर दिया है। चेंज करने पे हमें यहाँ पे बैकग्राउंड में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। अगर यहाँ पे हम फाइल फॉर्मेट चेंज करते हैं, ये देखो जेपीजी, ये फाइल फॉर्मेट लिखा। इसके बाद जब हम इसको सेव करेंगे तो यहाँ पे ये देखो हमें दिखाई देगी। सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते हैं तो यहाँ पे ये हमें बैकग्राउंड में दिखाई देगी। इसके बाद इसको मिनिमाइज़ करते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे बैकग्राउंड में हम ये लाइक पिक्चर जो है इसको सेट करेंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको मिटाएंगे। ये देखो इसको मिटाया। मिटाने के बाद यहाँ पे फाइल का नेम क्या है, यहाँ पे लाइक, तो हम यहाँ पे फाइल नेम लिखेंगे लाइक। ये लाइक लिखा। लाइक लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये फाइल पे गए, सेव पे गए। सेव करने के बाद जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे तो ये जो लाइक पिक्चर है ये बहुत सी पिक्चरें यहाँ पे बन जाएंगी। को बैकग्राउंड पे गए, इसको ओपन किया तो ये देखो यहाँ पे लाइक नाम की बहुत सी पिक्चरें बन जाएगी। ये एक्स एक्सिस में आई हुई है, ये वाई एक्सिस में आई हुई है। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे पास ये बहुत सी पिक्चरें यहाँ पे ना आए, ना तो एक्स एक्सिस में आए ना वाई एक्सिस में आए, केवल यहाँ पे हमें एक ही पिक्चर यहाँ पे शो हो। ये देखो जेपीजी, इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे स्टाइल, ये स्टाइल लिखा, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद डबल क्वाटेशन में लिखेंगे बैकग्राउंड, ये बैकग्राउंड लिखा। बैकग्राउंड लिखने के बाद डैश लगाएंगे। डैश लगाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे रिपीट, रिपीट लिखा। रिपीट लिखने के बाद यहाँ पे कॉलन यूज़ करेंगे, ये कॉलन लिखा। कॉलन लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे नो रिपीट, नो लिखा, डैश लगाया। डैश के बाद यहाँ पे लिखेंगे रिपीट। ये रिपीट लिखने के बाद यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे, ये सेमी कॉलन लगाया। सेमी कॉलन लगाने के बाद यहाँ पे डबल कोटेशन को यहाँ पे बंद करेंगे, ये बंद किए। बंद करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये देखो फाइल पे गए, सेव पे गए, ये यहाँ पे सेव हो गई है फाइल। इसके बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास एक ही लाइक की पिक्चर यहाँ पे आएगी। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये एक ही पिक्चर लाइक की हमारे पास यहाँ पे आ रही है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो लाइक की पिक्चर है ये एक्स एक्सिस में आए, यहाँ पे ऐसे ऐसे आए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये नो डिलीट किया। इसके बाद यहाँ पे रिपीट लिखा हुआ है, यहाँ पे हम डैश लगाएंगे, ये डैश लगाया। डैश लगाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे एक्स, ये एक्स लिखा। एक्स लिखने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, ये फाइल पे गए, सेव पे गए, ये फाइल यहाँ पे सेव हो गई। जब हम इसकी यहाँ पे आउटपुट देखेंगे, इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये एक्स एक्सिस में ये लाइक की पिक्चर आ जाएगी, ऐसे ऐसे आ जाएगी यहाँ पे। इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो ये एक्स एक्सिस में ये यहाँ पे लाइक की पिक्चर यहाँ पे आ गई। अगर हम ये चाहते हैं कि ये हमें एक्स एक्सिस में नहीं चाहिए, वाई एक्सिस में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, एक्स की जगह यहाँ पे वाई लिखेंगे। ये एक्स को डिलीट किया, यहाँ पे वाई लिखा। वाई लिखने के बाद हम इसको यहाँ पे सेव करेंगे। फाइल पे गए, सेव पे गए। सेव पे जाने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो ये जो लाइक की पिक्चर है ये वाई एक्सिस में आएगी। तो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो ये हमें यहाँ पे वर्टिकली दिखाई देगी, मतलब वाई एक्सिस में ये हमें दिखाई दे रही है। तो इस तरह से पिक्चर की यहाँ पे हम सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो पिक्चर है जैसे पैटर्न नाम की, इसको यहाँ पे इस फोल्डर में डालेंगे। ये प्रोजेक्ट फोल्डर है, यहाँ पे इसको डालेंगे तो इसको यहाँ पे कट करेंगे, राइट क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे इसको कट किया, ये प्रोजेक्ट फोल्डर है, इसके अंदर इसको डाल देंगे। ये देखो यहाँ पे इसको पेस्ट किया, ये पेस्ट की, पेस्ट करने के बाद ये देखो इसको ओपन करके देखते हैं प्रोजेक्ट फोल्डर को। ये प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन किया तो ये जो फाइल है पैटर्न नाम की यहाँ पे आ गई है, इसको यहाँ पे बंद किया। इसके बाद अगर हम ये पैटर्न नाम की पिक्चर बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं, पहले हम ये जो जितना लिखा हुआ है इसको मिटाते हैं। यहाँ पे इसको मिटाया, ये देखो इसको मिटाया, ये मिटा दिया। मिटाने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे पैटर्न नाम की फाइल लिखेंगे। पैटर्न नाम की फाइल है वो इस फोल्डर के अंदर है, तो हम यहाँ पे पैटर्न नेम देंगे। पैटर्न नेम दिया, नेम देने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, यहाँ पे फाइल पे गए, सेव पे गए, सेव करने के बाद जब हम इसको देखेंगे तो ये पैटर्न नाम की फाइल बैकग्राउंड में नहीं दिखाई देगी। ये देखो यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ब्लैंक शो हो रहा है, क्योंकि इसका पाथ जो है वो अलग है। पहले हम यहाँ पे पाथ का नेम देंगे, तो पाथ का नेम है यहाँ पे प्रोजेक्ट। ये देखो यहाँ पे प्रोजेक्ट, यहाँ पे पाथ का नाम है। इसके अंदर हमने फाइल रखी हुई है। तो पहले हम यहाँ पे ये जो फोल्डर नेम है प्रोजेक्ट, इसको यहाँ पे लिखेंगे। ये देखो यहाँ पे प्रोजेक्ट लिखा, ये प्रोजेक्ट पाथ नेम हमने यहाँ पे दिया। इसके बाद यहाँ पे हम फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे, फॉरवर्ड स्लैश लगाया, ये देखो प्रोजेक्ट, ये पाथ नेम दिया हमने। इसके अंदर जो है ये पैटर्न नाम की फाइल है और ये इसका फाइल फॉर्मेट है जेपीजी। ऐसा करने के बाद जब हम इसको सेव करेंगे, फाइल पे गए, सेव पे गए, ये यहाँ पे सेव हो गई ये फाइल। इसके बाद जब हम इसको ओपन करेंगे, ये देखो बैकग्राउंड, इसको यहाँ पे ओपन करेंगे, ये ओपन की, ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे बैकग्राउंड में अब हमें ये दिखाई दे रही है। तो इस तरह से यहाँ पे हम background image यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने background image को कैसे लगाया जाता है इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.